नमस्कार दोस्तों, GS VAANI में आप सभी का स्वागत है। आज हम वैदिककालीन_धार्मिक_व्यवस्था के बारे में देखेंगे। इससे पहले हम सामाजिक व्यवस्था देख चुके हैं, राजनीतिक व्यवस्था देख चुके हैं, आर्थिक व्यवस्था देख चुके हैं। किस तरह से अर्थव्यवस्था का विकास हुआ था वैदिक काल में, उसकी रीढ़ क्या थी अर्थव्यवस्था की, अर्थव्यवस्था किन स्तंभों पर टिकी हुई थी, सामाजिक व्यवस्था किस तरह की, वहाँ जो है स्त्रियों की दशा कैसी थी, स्त्रियों के लिए किस तरह व्यवहार किए गए थे, वर्ग व्यवस्था कैसी थी समाज में, राजनीतिक में देखा किस तरह से राज होता था वहाँ पे, किस तरह से व्यवस्था चलती थी समाज की। इन सब के बारे में जहाँ भी प्रश्न आने की संभावना बनी है, जहाँ से प्रश्न बन सकता है, उनके बारे में विस्तृत चर्चा की जा चुकी है। अब हम देखने जा रहे हैं धार्मिक व्यवस्था कैसी थी। तो धार्मिक व्यवस्था ऐसी, धर्म जो था यहाँ का, आर्यों का धर्म बड़ा सरल था। सरल से क्या तात्पर्य है? सरल से तात्पर्य यह हुआ कि आर्यों के धर्म में बाह्य आडंबर नहीं था, कर्मकांड की बहुलता नहीं थी, लोगों के लिए पहुंच आसान था। जैसा कि आप देखेंगे उत्तर वैदिक काल में क्या होता है कि धर्म में बड़ी सारी जटिलता आ जाती है, बहुत सारे आडंबर आ जाते हैं, कर्मकांडों की इतनी जटिलता हो जाती है कि सामान्य व्यक्ति के पहुंच से बाहर हो जाता है। और उत्तर वैदिक काल के अंत होते होते आप देखेंगे कि समाज का एक बहुत बड़ा वर्ग, बहुत बड़ा तबका ऐसा होता है जिसके लिए धर्म से उसे वंचित ही कर दिया जाता है कि तुम्हारे लिए ना धर्म है, ना तुम्हारे लिए भगवान है, ना तुम्हारे लिए पूजा पाठ आराधना है। तो अब ऐसे ही वंचित वर्गों के लिए बौद्ध और जैन धर्म उदित होकर सामने आते हैं और वे बताते हैं कि धर्म कोई व्यक्तिगत चीज़ है, किसी व्यक्ति का उस पर विशेषाधिकार नहीं है, किसी का उस पर कब्जा एकाधिकार नहीं है। तो ये बात की विषय है। हम यहाँ देखेंगे कि वैदिक काल में धर्म किस तरह सरल था और किस तरह धर्म को लोगों द्वारा अपनाया जाता था, कैसे उसकी प्रैक्टिस की जाती थी, कैसे लोग अपने विचार और जो है बातों को रखते थे। आर्य सांसारिक समृद्धि सन्मार्ग प्रदर्शन के लिए देवों की आराधना करते थे। यहाँ सीधा सा बता रहे हैं सांसारिक समृद्धि मतलब उन्हें किसी तरह से ये नहीं था कि हमें परलोक की प्राप्ति हो, हमें स्वर्ग की प्राप्ति हो, ऐसा कुछ भी उनका अर्थ नहीं होता था। ना उन्हें ये कहने का मतलब था कि हमें इस जीवन से मुक्ति मिल जाए, कुछ भी नहीं। सीधा सा है समृद्धि हो, मतलब गायें उनके पास ज़्यादा आएँ, उन दूध ज़्यादा दें, वो अनाज उत्पादन ज़्यादा हो, इन सब से संबंधित उनके आध्यात्म का मकसद होता था। सन्मार्ग प्रदर्शन और तो ये होता था कि हमेशा वे नैतिक कर्तव्यों का पालन करें, नैतिक बने रहें, ये सब भी उनके प्रार्थना का विषय होता था। यही ये देवों से आराधना करते थे। इनकी आराधना विधान में स्तुति पाठ, यज्ञ में दूध, घी, सोम, मधु, अन्न की मंत्र सहित आहुति होती थी। अब इनके पास जो चीज़ें होती थी दैनिक जीवन की उपयोग की चीज़ें, अब देखिए इसमें यज्ञ करते थे, यज्ञ इत्यादि वो करते थे, हवन वगैरह करते थे, उसमें दूध, घी, सोम एक प्रकार की शराब होती थी, एक प्रकार का पेय पदार्थ होता था, शराब कहना उचित नहीं होगा, क्योंकि पता नहीं वो किस तरह इस्तेमाल किया जाता था उनके यहाँ, बट एक प्रकार की औषधि होती, एक प्रकार का रस होता था, उसका ये लोग पान करते थे। <clears throat> मधु शहद होता था, अन्न, अन्न वगैरह जो इनके पास होता था, जौ होता था, गेहूं जो भी होता था, उसका मंत्रों के साथ आहुति दी जाती थी, अग्निदेव को ऑफर किया जाता था, अग्निदेव को समर्पित कर दिया जाता था उस देवता का मंत्रों के साथ उच्चारण करते हुए। वैदिक आर्य एकेश्वरवादी थे। यहाँ एक समझने वाली बात है, वैदिक देवता एकेश्वरवादी थे, वे एक ईश्वर की पूजा करते थे, एक शक्ति की आराधना करते थे। देखिए यहाँ अभी नाम जरूर मिलेंगे, आप उससे कंफ्यूज मत होइएगा, अलग-अलग देवताओं के नाम मिलेंगे, लेकिन इसका ये मतलब नहीं था कि वे सबकी अलग-अलग पूजा करते थे। वे सभी एक समूह में आते थे, एक शक्ति के अंग हुआ करते थे और एक शक्ति के, एक विधाता के वे सहयोगी हुआ करते थे। इस रूप में इनकी पूजा होती थी। प्रकृति की शक्ति की पूजा करते थे, ठीक है। अब यहाँ ध्यान देने वाले, वे प्राकृतिक शक्तियों जैसे लोग बड़े भोले भाले होते थे। देखिए पहले के लोग, आज के लोग जितने प्रपंची होते हैं, जितने जो है छल कपट उनके मन में होता है, पहले के लोग ऐसे नहीं हुआ करते थे। आप बहुत पहले मत जाइए, चाहे आप देख लीजिए अरस्तु के समय देख लीजिए, चाहे कांट के समय देख लीजिए, चाहे जो है जि, जिस भी दार्शनिक की आप बात करना चाहें आप उसके समय में देख लीजिए, लोग बड़े भोले भाले होते थे। तो उनके मन मस्तिष्क में कोई बात पहुंचाना और कोई बात उन्हें समझाना ये काफ़ी ईजी होता था, उनके लिए बहुत मुश्किल की चीज़ नहीं होती थी, वो काफ़ी आसानी से समझा लेते थे। अब इस समय क्या होता था कि अगर बिजली कड़की, तूफान बहुत तेज चला, तो क्या करते थे, उनका मानना था कि प्रकृति ऐसा कर रही है और प्रकृति के सामने वो नतमस्तक हो जाते थे, उसके सामने झुक जाते थे, उसकी पूजा करने लगते थे। ये उनके, उनकी बेवकूफ़ी नहीं, हृदय की सरलता दिखाती है कि वे प्रकृति की या किसी भी शक्ति के प्रति वे झुक जाते थे। अब यहाँ के सीन में अगर देखा जाए तो आज जितना व्यक्ति के अंदर घमंड अहंकार होता है, देखा जाए तो अपना अस्तित्व शून्य है, शून्य से भी कहा जाए तो ब्रह्मांड में हम एक कण से भी कम है, एक कण भी नहीं है ब्रह्मांड में, ठीक, लेकिन अहंकार बहुत है। और उस समय व्यक्तियों में क्या होता था, अहंकार नहीं होता था, बड़े ही सरल स्वभाव के होते थे। तो क्या करते थे कि प्राकृतिक शक्तियों की ही पूजा करते थे और मानते थे कि इन्हीं से हमारा जीवन प्रभावित हो रहा है, इन्हीं से हमारा जीवन है। ये चीज़ें थी। प्राकृतिक घटनाओं का मानवीकरण किया गया। प्राकृतिक घटनाओं का मानवीकरण किया गया मतलब जैसे बिजली कड़की, तो अब बिजली कड़की तो बिजली के कड़कने को ही एक मनुष्य के रूप में मान लिया गया कि हम इनकी पूजा करेंगे, आप प्रसन्न हो जाइए, आप ऐसा करिए, आप ऐसा करिए, ठीक है। तो मानवीकरण की कल्पना का मतलब उनके अंदर मान, जैसे अगर आप लोग कोई साहित्य पढ़े होंगे तो आप जानते होंगे प्रकृति का मानवीकरण करना, ठीक है, या किसी जो है भाव का मानवीकरण करना, उसको मानव मान लेना, उसको एक अस्तित्व मान लेना। प्रकृति के विभिन्न रूपों, देवताओं के रूपों में प्रस्तुति। अब क्या करते थे कि जब ये प्रकृति के विभिन्न रूपों का मानवीकरण कर लेते थे तो क्या करते थे कि उस देवता की स्तुति करने लगते थे, उसकी स्तुति पाठ शुरू हो जाता था और उसके लिए विभिन्न प्रकार के मंत्रों की रचना होती थी और विभिन्न प्रकार के मंत्र पढ़े जाते थे उस समय।
अब देखते हैं ऋग्वैदिक देवताओं की कुल संख्या, उनकी 33 कोटि बताई गई है। ध्यान देने वाली बात है, कोटि मतलब प्रकार, ठीक है। यहाँ मुख्य रूप से 33 कोटियों को हम तीन भागों में बांटेंगे देवताओं के। और देखिए कहीं-कहीं 33 करोड़ शब्द मिला और उसकी वजह से बहुत उपहास उड़ाया गया, बहुत सारी चीज़ें। तो इसके पीछे हमें सत्य समझने की आवश्यकता है। <clears throat> कोटि का दरअसल अनुवाद किया गया करोड़ में, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। 33 कोटि मतलब हुआ कि एक संख्या को प्रदर्शित करने का, उनको अंकीय मान एक देने का तरीका था ये। 33 कोटि बताई गई है, जो ब्रह्मांड में तीन भागों, पृथ्वी, आकाश और अंतरिक्ष के अनुकूल अनुरूप बांटा गया। इसमें हुआ कि कुछ देवता पृथ्वी का प्रतिनिधित्व करते हैं, कुछ देवता आकाश का प्रतिनिधित्व करते हैं और कुछ देवता बाह्य आकाश यानी कि अंतरिक्ष का प्रतिनिधित्व करते हैं। देखिए कहीं ना कहीं देखिए तो हमारा धर्म, हमारे धर्म जो बातें थी, आप सोचिए कि हजारों साल पहले ही हमें बता दिया गया कि नौ ग्रह हैं, ठीक है। गैलीलियो कोपरनिकस से पहले ही बता दिया गया कि पृथ्वी चक्कर लगा रही सूर्य का, सूर्य केंद्र में है, सूर्य चक्कर नहीं लगा रहा है। ये सारी बातें इतनी शक्तिशाली दूरबीन के ना होते हुए भी बताया जाना कहीं न कहीं एक, अ, कहा जाए तो हमारे, अ, जो ऋषि मुनि थे, जो हमारे, अ, जो है विद्वान व्यक्ति उसमें हुआ करते थे, उनके ऊपर हमें गर्व करना चाहिए इन सब बातों के लिए। तो अब यहाँ पे क्या हुआ, तीन रूपों में बांटा गया। लेकिन यहाँ ध्यान देने वाली बात है कि यहाँ एक चीज़ कहा जा रहा है और वो ये बात है, परंतु इनका कोई वरीयता क्रम नहीं है, ठीक है। अब इसमें क्या है कि 33 कोटि जो देवता बताए गए हैं, जो तीन प्रकार के, पृथ्वी के प्रतिनिधित्व के देवता, आकाश के प्रतिनिधि देवता, अंतरिक्ष के प्रतिनिधि देवता। अब इनका क्या हुआ है कि कहीं इनको वरीयता क्रम नहीं बताया गया। इनका मतलब कि कोई श्रेष्ठ है और कौन कनिष्ठ है, कौन वरिष्ठ है कौन कनिष्ठ है, ये कहीं नहीं बताया गया है। कौन बड़ा है कौन छोटा है ये नहीं बताया गया है। सबका बराबर महत्व बताया गया है। ये देव प्रायः, यहाँ एक चीज और है पॉइंट, ये देव प्रायः प्रकृति के तेजोमय और शक्तिशाली तत्वों के अधिष्ठाता थे हैं। जैसा कि मैं पहले ही बता दिया कि ये देवता क्या होते थे, प्रकृति के विभिन्न शक्ति का, प्रकृति के विभिन्न स्वरूप का प्रतिनिधित्व करते थे। जैसे तूफान चल रहा है तो प्रकृति ही तो चला रही है, तो अब क्या होता था कि तूफान के देवता अलग हो गए, बिजली कड़की तो अब उसके देवता अलग हो गए, ठीक है। तो अब इस तरह के देवता को बांट दिया गया। पृथ्वी के देवता कौन-कौन से थे? पृथ्वी के देवताओं में अग्नि आते हैं, सोम आते हैं, पृथ्वी है, बृहस्पति है, सरस्वती है, ये पृथ्वी के देवता थे। वायु के स्थान या आकाश के देवता कौन थे? सूर्य थे, द्यौस थे, वरुण थे, मित्र थे, पूषण थे, विष्णु, उषा आदि। देखिए यहाँ ध्यान दीजिएगा, ये विष्णु वो विष्णु नहीं है जो आज के विष्णु हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। देवताओं का महत्व बदला है और उनका स्वरूप बदला है, ठीक है। इनके विषय में बहुत विशेष यहाँ वर्णन नहीं मिलता, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। धीरे धीरे देवताओं का जो आगे पीछे उनका महत्व बदलता गया। जैसे हड़प्पा काल में हमने क्या, वैदिक काल में हमने क्या देखा? ऋग्वेद में इंद्र महत्वपूर्ण देवता हैं, इंद्र के लिए सर्वाधिक मंत्रों की रचना की गई है। लेकिन आगे चल के देखते हैं इंद्र का महत्व कम पड़ जाता है, प्रजापति महत्वपूर्ण हो जाते हैं। फिर आगे हम बढ़ते हैं तो किसी और का महत्व बढ़ जाता है और ज़्यादा गुप्त काल तक पहुंचते पहुंचते इंद्र वगैरह का महत्व पूरी तरह समाप्त हो जाता है। उसके बाद वहाँ आपको त्रिदेव की संकल्पना आने लगती है, वो चीज़ें आगे देखेंगे। अब आते हैं द्विआकाशीय अंतरिक्ष वाले देवता कौन से हैं? इंद्र हैं, मरुत हैं, वायु हैं, पर्जन्य हैं। इन्हें अंतरिक्ष का देवता माना गया है। अब देखते हैं ऋग्वेद में देवताओं में, देवताओं में इंद्र, अग्नि, वरुण, सोम, सविता, सूर्य, मरुत, विष्णु, पर्जन्य, उषा, ग्यारह देवता ये प्रमुख रूप से माने गए हैं। ऋग्वेद में सबसे प्रमुख देवता इंद्र को माना गया और इंद्र को एक नाम पुरंदर कहा जाता था। पुरंदर का अर्थ होता था किलों को तोड़ने वाला और इन्हें वर्षा का देवता भी कहा जाता था। तो ध्यान रखिएगा, बारिश का देवता भी, बारिश का देवता भी इन्हें कहा जाता था। ऋग्वेद में जैसा पहले बता चुका हूं, सर्वाधिक मंत्रों दो सौ पचास मंत्रों की रचना इनके लिए हुई है। दूसरे नंबर के महत्वपूर्ण देवता कौन थे? अग्नि है। इन्हें मनुष्यों और देवताओं के मध्यस्थ माना गया है। जैसे माना जाता था कि जो अग्नि में आहुति दी जाती है देवताओं के लिए नाम लेके उनका, तो उन तक यह आहुति पहुंचती है अग्नि के माध्यम से ही। जब हम अग्नि में डालते हैं तो देवताओं तक पहुंच जाती है। तीसरा वरुण, जो जलनिधि का प्रतिनिधित्व करते हैं। तीसरा वरुण देवता है, ये जल का प्रतिनिधित्व करते हैं, जलनिधि सागर वगैरह का प्रतिनिधित्व करते हैं। और ऋतस्य गोपा भी इन्हें कहा जाता है, अर्थात प्राकृतिक घटनाओं का संयोजक कहा जाता है। ठीक है, और असुर भी इन्हें कहा गया। ध्यान रखिएगा, असुर शब्द आज राक्षसों के लिए इस्तेमाल होता है, लेकिन किसी समय यह देवताओं के लिए असुर शब्द इस्तेमाल होता था। तो याद रखिएगा, शब्द क्या होता है, अपना अर्थ बदलते हैं। तो यह भी भाषा विज्ञान का विषय है, यह हम यहाँ नहीं चर्चा कर रहे हैं। उसके अलावा एक आता है कि वरुण को जो है इन्हें क्या कहा जाता था कि ये नियत, जैसे जो विनिमय विनिमय करते थे समाज का, तो अगर कोई व्यक्ति अपने पद से या अपने जो नियत, जो कहा जाए तो अपना जो मतलब नियम निर्धारित किए गए हैं समाज के, नैतिकता के विपरीत कार्य करता है, तो उसको इस श्राप दे देते थे, गुस्सा हो जाए, उसको जलोदर रोग करवा देते थे। तो यह इस तरह का वरुण के बारे में कहा जाता है। <clears throat> Gayatri मंत्र ऋग्वेद में, ऋग्वेद से प्राप्त होता है, सूर्य देवता को समर्पित मंत्र है। आपको कमेंट करके बताना है कि ऋग्वेद के किस मंडल में गायत्री मंत्र का उल्लेख हुआ है और किस ऋषि द्वारा गायत्री मंत्र की रचना की गई है। अब यहाँ पे क्या देखेंगे हम, थोड़ा सा ये देख लेते हैं कि ये रिवीजन है, जैसा कि वीडियो पहले डाला जा चुका है, प्रत्येक वेद वेदांग पे सारे उपनिषद, अरण्यक, ब्राह्मण सब पर वीडियो डाली जा चुकी है। अगर आप नहीं देखे हैं तो पीछे जाके प्लेलिस्ट बनाई हुई है, उस प्लेलिस्ट में सारी वीडियो खोज के देख लीजिए। यहाँ पर हम थोड़ा सा रिवीजन करवा देते हैं, रिकॉल करवा देते हैं चीज़ों को। जैसे ऋग्वेद सबसे प्राचीन है, ऋग्वेद सबसे प्राचीन है, अग्नि, इंद्र, मित्र, वरुण आदि देवताओं की स्तुतियां हैं इसमें।
सामवेद ऋग्वेद के श्लोकों को गाने के लिए चुनकर संगीतबद्ध किया गया है और इसी का पुनर्विन्यास जो किया गया वो सामवेद है। यज्ञ संबंधी अनुष्ठानों पर प्रकाश जिसमें डाला गया है वह यजुर्वेद है। गद्य पद्य दोनों में है। इसमें यज्ञ से संबंधित विधि विधान, इसके अलावा जो वेदी बनती थी यज्ञ की, उसकी ज्यामिति आकृति वगैरह का जिक्र इसमें किया गया है। जन सामान्य की सामाजिक और धार्मिक परिस्थितियों को जानने का सबसे महत्वपूर्ण लोक परंपरा और धार्मिक विचारों, विपत्तियों, व्याधियों के निवारण संबंधी तंत्र मंत्र अथर्ववेद में है। ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद, इसे वेदत्रयी कहा जाता है। ध्यान रखिए यह प्रश्न पूछा गया है, कई बार पूछा जा चुका है। संहिता, चारों वेदों को सम्मिलित रूप से संहिता कहा जाता है। उपनिषद 108 हैं, लेकिन 12 ही प्रमाणित माने जाते हैं। वेदांग कितने हैं? वेदों को आसान भाषा में समझने के लिए, आसान बनाने के लिए वेदांगों की रचना की गई थी और ये छह हैं मुख्य रूप से: शिक्षा, कल्प, निरुक्त, व्याकरण, ज्योतिष, छंद। तो ये हमारा यहाँ पे मुख्य मुख्य जो टॉपिक थे वो समाप्त हो रहे हैं। अब हमारा यहाँ क्वेश्चन आंसर सेशन स्टार्ट हो रहा है। यहाँ पर क्या है कि पिछले जो प्रश्न थे उनका उत्तर है। पहले प्रश्न का जो उत्तर था उसमें कांसा है, ऑप्शन बी सही है उसका। उसमें बताया गया था कि अयस शब्द किसके लिए इस्तेमाल किया गया है ऋग्वेद में। उसके अलावा प्रश्न दो में था कि राजा का पद कैसे जो है, राजा कैसे चुना जाता था, तो उसका ऑप्शन ये है कि आनुवांशिक भी होता था और चुनाव द्वारा होता, दोनों विधान मिलते हैं फिलहाल। और अगर ऑप्शन में आपके एग्जाम हॉल में अगर आता है आनुवांशिक और उसमें चुनाव नहीं रहता तो आप आनुवांशिक ही मारिएगा, और अगर उसमें चुनाव भी रहता तो आप चुनाव मारिएगा, अगर दोनों ऑप्शन मिलते हैं दोनों मारिएगा। अब देखते हैं अगले प्रश्न पे आते हैं जो हम आपको दे रहे हैं आज। वैदिक में न्याय कर, वैदिक काल में न्याय करने के लिए करने वाले व्यक्ति के लिए प्रयुक्त शब्द, वैदिक काल में न्याय करने वाले के लिए कौन सा शब्द प्रयुक्त होता था? वेकनाट, प्रश्न विनाक, विश्पति या इनमें से कोई नहीं। एक प्रश्न है, एक प्रश्न और है। निम्न में कौन सा वेद ऋग्वेद के ही मंत्रों का पुनर्संरचना करके लिखा गया है? ऑप्शन आपके हैं सामवेद, अथर्ववेद, यजुर्वेद, इनमें से कोई नहीं। आपको कमेंट बॉक्स में उत्तर बताना है और अगर आपको नहीं पता, वीडियो आपने ध्यान से देखा है तो जरूर कर पाएंगे, और अगर नहीं पता है तो अगली वीडियो में हम इसका उत्तर लेके मिलते हैं आपसे। तब तक देखते रहिए, धन्यवाद।